नमस्कार में हूँ आचल सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर अर्नो गुस्वामी और उनके चैनल को जिस तरीके से प्यार और सम्मान जनता दे रही है ट्यार पी लगातार उनके चैनल की बढ़ रही है अब दिकत बड़े बड़े लोगों को इससे हो रही है सल्मान खान जैसे लोग भी अब बॉखलाए हुए हैं अर्नो गुस्वामी की ट्यार पी को लेकर जनता जो प्यार और सम्मान रिपब्लिक भारत को दे रही है उससे बड़े बड़े महनायक डरे हुए है अब अर्नो गुस्वामी के खिलाफ तो शाजिस रची जा रही है उनके खिलाफ महराष्ट सरकार पुले सो यहां तक डारेक्टर प्रोडूशर प्रोडूक्शन हाउस सब लगे हुए हैं अब सल्मान खान भी इन் डाइरेक्ली तन्जकस रहे थे अर्नो गुस्वामी पर लेकिन जंता ने उल्टी ही उनकी क्लास लगा दी है तो हम बात करेंगे पहले बिग बौस से रिलेटर अर्नो गुस्वामी से रिलेटर एक खबर पर और दूसरी तरफ बिग बी की हम बात क बिग बॉस से लेकर बिग बॉस में अर्णो बोस्वामी पर तंज कचते हुए सलमान खान ने ये कहा कि जो वहाँ पर लोग बैठे हुए हैं जो एक्टिंग करने के लिए बुलाए गए हैं वहाँ पर इसक्रिप्ट उनको दी गई है और उनको वायहात चीजें करने के लिए अश्रीलता फेलाने के लिए बिग बॉस के अंदर घर में भेजा गया है उनको वो नसीहत दे रहे थे उनको वो पार्ट पढ़ा रहे थे जैसे कि आप सभी जानते हैं वीकेंड पर वो आज आते हैं थोड़ा लेक्चर देते हैं और अपना रुदबा दिखाते हैं उसके पैसे उनको दिये जाते हैं तो सल्मान खान वहाँ पर पहुंचके उनको यह नसीहत दे रहे थे लोगों को कि ट्यार्पी के लिए ही आपको सब कुछ नहीं करना है चिलाना नहीं आपको यह नहीं करना है यह जूट बोल रहा है ऐसा नहीं करना है ट्यार्पी के लिए ही न चानल, चाहां है। कौन से कामरे में आए, की इमोशन दिखाने हैं, कहा रोना है, कहा हसना है, सब कुछ टियार्पी के लिए होता है। वोज जो में सलमान खान ग्यान बाट रहें बिल्कुल उसी तरीके से जैसे इनकी फिल्मे आती हैं और वहाँ पर अगर किसी फिजिक्स के टीचर को बिठा दिया जाए और यह बताया जाए कि यह फिल्में यह हमारे तरफ से यह लॉजिक है और इसमें यह हम इस नियम और और उसके बाद सलमान खान की वायहात एक्टिंग और उसके साथ ही बकवास जो चीजे वो दिखाते हैं चाहे कोई भी इनकी फिल्में उठाकर देख लें जादा तर फिल्में इनकी ऐसी ही हैं अब वो किसी तरीके से कमाई कर लेती हैं क्योंकि वाइट और ब्लैक का जो ख जो कसा जा रहा है वहीं जो चैनल है जो रिपबलिक भारत के खिलाफ शाजे सरच रहे हैं आपने देखा कि F.I.R. में कहीं रिपबलिक भारत का नाम नहीं है इंडिया तूडे का नाम सामने आया है लेकिन आज भी वो चिला कर रिपबलिक भारत और अर्णोग उस्वामी क जूट हो जाते हैं और ये जो गंदी पॉलिटिक्स खेली जाती है ये बहुत ही खतरनाक है और आने वाले दिनों में उन पर ही भारी पड़ती है क्योंकि हमने देखा बहुत सारे ऐसे चैनल है जो पहले राष्टवादी चोला ओड़कर आते थे आज वो भी बेनकाब हो गए जनता उनको जूते मार रही है तो जादा देर नहीं होती तो समय का चक्र है और ये चलता रहता है कभी किसी का समय सही चलता है तो कभी किसी का समय चलता है तो कभी भी हमें जूट और शाजिस नहीं रचनी चाहिए जैसे कि ये सारे चैनल चल रहे थे इंडिया टूडे भी आज तक बड़े बड़े दंगल और डिबेट करा रहा था लेकिन जब सच सामने आया तो वो दुबक कर भाग गया और अब उस टॉपिक पर बात नहीं कर रहा है उसके साथ ही जब रिपब्लिक भारत ने इनका काला कारणामा सब के सामने रख दिया कि छे बार इनका नाम है उस पर भी ये चुपि साधी हुए है तो सलमान खान जब अंगूर नहीं मिले हैं तो अंगूर खटे हैं वैसे ही बात करने हैं कि ट्यारपी के लिए आपको नहीं करना फिर किसलिए आपने शो बनाया है इतनी महेंगी फिस किसलिए है सुपर हिट तो आप ही बता रहे थे tresna, TRP के लिए तो आप ही काम कर रहे हैं, TRP हिट इसाइड करती है कि आपका सोपर हिट है, फिर आप कैसे बोलते हैं, हमने सुपर हिट दे दिया तमाम चीजे वहाँ पर आकर आप ये बोलते हैं, कि हमने तो ऐसा ऐसा कर दिया तो ये सारा जो है ये दिखाई दे रहा है कि कितने डर्यों और घबराय हुए हैं अर्णो गोस्वामी और रेपब्लिक भारत को लेकर वही दूसरी तरफ हम बात करेंगे बिग बी की अमताब बच्चन की जो सदी के महनायत कह जाते थे लेकिन जनता आज उनको पूरी तरीके से अपने दिलों से निकाल कर फेक चुकी है और अब उनका जादू नहीं चल रहा है के बी सी की जो टी आर पी आई है वो बेहद ही कम है लेकिन आप जनता जो रियाक्शन दे रही है एक तरफ तो कॉलर ट्यून को लेकर जो अमताब बच्चन की आवाज आ रही है उसका जनता विरोध कर रही है उसका बहिशकार कर रहे हैं, वो कर रहे हैं कि हम नहीं सुनना चाहते हैं इसके बारे में जो ट्वीट हैं वो हम आपको पढ़के सुनाएंगे लेकिन उससे पहले हम कुछ और बता दें इसके बारे में अपको जब्लें तो पनामा के लिए बड़ा गोलत आप लीट कर दिया है शुन typing पनामा के लिए को बड़ा ल Lewis के सिर्था लिए कि और आप लिएकी तौयँट कर दें के लिए एक और ट्वीट कर देते हैं तो बहुत सारे लोगों के रियक्शन आ रहे हैं और लोग यह कह रहे हैं कि हमें आपके वायाद ट्वीट फिर से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं और आप हमें बोर करेंगे आप बखवास सुनाइगे इसलिए आपको हम पहले ही बता दे सुनने में मन करता आपके आवास से तो सर दुखता है क्योंकि आपकी आवास वापस ले लीजिए अब जनता यहां पर जिस तरीके से अमताब बच्चन का बहिशकार कर रही है और आवास भी नहीं सुनना चाहती है इसी के साथ बहुत सारे हमारे पास इस वक्त ट्विट है जो यह कह रहे हैं कि आमताब बच्चन का पूड रूप से बहिशकार हो प्रदान मंती नरेन मोधी से भी यह मांग की जा रही है कि इस कॉलर ट्यून को हटाई जाए क्योंकि हम नहीं सुन सकते और हमें इरिटेशन होती है राहुल बिरला नाम के एक यूजर का ट्विट है वो रॉंग है और इस पर आप किसी MBA या CA को आप रख लें ताकि वो अच्छे से काउंट करके आपको बता सके और रिकॉर्ड को मेंटेन कर सके इसी के साथ विटी 2.0 नाम के एक यूजर का हमारे पास कमेंट है उन्होंने लिखा है कि सर क्यूंकि आप दोबारा ट्विट क मुसौंत नाम के एक यूजर है और उन्होंने लिखा है कि बिदंबना देखिये जो व्यक्ति खुद कोरोना से नहीं बचपाया वही कॉलर ट्विन पर ग्यान दे रहे हैं तो अपर बहुत सारे ट्विट हैं एक यूजर ने लिखा है नमस्कार सर्थ हम मिटा प्पिचन की आँ रहे हैं जो टूइट हैं और कमेंट हो आ रहे हैं कि हम अब कॉल कर Bennett ऑढ़ हें वूर्ट काल कर रहे हैंगर चु सकते हैं कि जनता के दिल में कितनी इज़्जत और प्यार महब्बत अब поп BEN बी के लिए महानायक के लिए बची यह हुई बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जहां पर दिखाते हैं कि उनका पूरा परिवार अवसरवादी है अपने आप के लिए अपने स्वार्थ के लिए ये लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं जनता इनका असली चेहरा देख चुकी है और इसलिए वो लगातार आप बाइकॉट कर रह ही यहां तक कि उनकी आवास भी सुन्ना नहीं पसंद कर रही है जबकि उनकी आवास जनता को इतनी पसंद थी कि अगर वो अपने आवास में कोई एक मैसेज कर देते तो जनता उसको सुनने के लिए उतावली रहती थी उतसाहित रहती थी आज वही जनता इनको किस तरीके से सड़क पर लाकर बिठा दिया है और वही जनता ये दिखा रही है कि छेद कहां पर हुआ है बॉली बुड में थाली में या फिर ये जो खोखला संसार था आपका जो अवसरवादी लोग महापत बैठे हुए थे उनका जो ये बनावटी चेहरा था उससे परदा हटा है तो जनता देर ही सही लेकिन वो समझदार है समझती है और इन लोगों के चेहरे बेनकाब कर चुकी है तो सल्मान खान जिस तरीके से अर्णों गोस्वामी और उनके चैन क्योंकि उनको पता है कि जो कुछ भी बोलेंगे जनता उनका उनको जबाब देगी और वो जिस तरीके से ट्यार पी की वो बात कर रहे हैं इंडिया टूडे का नाम आया है उसमें रिपब्लिक का नहीं है जो बहुत सारे न्यूज चैनल ये फवाफ लार है उन लोगों पर पूरे मामले में आप भी अपनी राय रख सकते हैं कमिन करके जरूर बताएं अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे